नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक की सबसे पहली खबर वन क्षेत्र से संबंधित है। कर्नाटक छह लाख चौसठ हजार हेक्टेयर डीम्ड वनों को डीम्ड वर्गीकरण से मुक्त करेगा। राज्य सरकार द्वारा ये तर्क दिया गया है कि पूर्व में किए गए इस वर्गीकरण में लोगों की आवश्यकताओं को ध्यान में नहीं रखा गया था। ये वर्गीकरण किसानों के साथ साथ खनन कार्यों को भी वृहद पैमाने पर प्रभावित कर रहा है। वर्ष 1996 में उच्चतम न्यायालय के निर्णय के बाद कर्नाटक सरकार द्वारा गठित विशेषज्ञ समितियों की रिपोर्ट में नौ लाख चौरानवे हजार हेक्टेयर क्षेत्र की डीम्ड वनों के रूप में पहचान की गई थी। आइए अब जानते हैं डीम्ड वनों के बारे में। ये उन भूखंडों को संदर्भित करता है जो वन जैसे प्रतीत होते हैं, परंतु इन्हें सरकार द्वारा या ऐतिहासिक अभिलेखों में अधिसूचित नहीं किया गया है। इसमें भारत के कुल वनों का लगभग एक प्रतिशत भाग शामिल है। आइए अब जानते हैं डीम्ड वनों के बारे में। डीम्ड वन उन भूखंडों को संदर्भित करता है जो वन प्रतीत होते हैं, लेकिन इन्हें सरकार द्वारा या ऐतिहासिक अभिलेखों में अधिसूचित नहीं किया गया है। इसमें भारत के कुल वनों का लगभग एक प्रतिशत भाग शामिल है। वर्ष 1996 से किसी क्षेत्र को वन के रूप में मान्यता प्रदान करने की स्वतंत्रता राज्यों का विशेषाधिकार रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 1996 में गोडवर्मनबाद के निर्णय में वन की व्यापक परिभाषा में न केवल वन या राजस्व विभागों के तहत वन के रूप में वर्गीकृत भूमि को शामिल किया था, बल्कि उन्हें भी शामिल किया था जो राज्य की परिभाषा के अनुसार वन हैं। सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों को सभी वनों की पहचान करने के लिए विशेषज्ञ समितियों का गठन करने का निर्देश दिया था, चाहे वे किसी भी कानून के तहत अधिसूचित, मान्यता प्राप्त या वर्गीकृत हों या भूस्वामित्वाधीन हों। अगली खबर कृषि क्षेत्र से संबंधित है। अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष की रिपोर्ट के अनुसार लघु किसान जलवायु वित्त से वंचित हैं। आईफेड एक अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है और ये संयुक्त राष्ट्र की एक विशेषीकृत एजेंसी है। ये विकासशील देशों के ग्रामीण क्षेत्रों में निर्धनता और भुखमरी के उन्मूलन के प्रति समर्पित है। आइए अब जानते हैं इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्ष। पाँच हेक्टेयर से कम भूमि पर कृषि कर्म करने वाले लघु स्तर के किसान विश्व के पिचानवे प्रतिशत खेतों और 20 प्रतिशत वैश्विक कृषि भूमि के समतुल्य एक सम्मिलित क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। लघु स्तर पर कृषि वित्त के समक्ष कई बाधाएँ हैं, जैसे अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कोष की प्रक्रियाओं का अनुपालन करने के लिए राष्ट्रीय सरकारों की क्षमता सीमित है। इसके अलावा जलवायु अनुकूलन और शमन कार्यक्रमों को विकसित करने के लिए राष्ट्रीय सरकारों की क्षमता भी सीमित है और वित्तीय बाजार किसानों की आवश्यकताओं के अनुकूल सेवाएँ प्रदान नहीं कर रहे हैं। जैसा कि कृषि क्षेत्र को जोखिम के रूप में देखा जाता है, लघु स्तर पर कृषि में शामिल लोगों के लिए सीमित पूंजी उपलब्ध होती है।
आइए अब जानते हैं रिपोर्ट में लघु स्तर की कृषि के लिए जलवायु वित्त को संचालित करने के लिए की गई अनुशंसाएँ। कृषि क्षेत्र में निवेश से संबद्ध जोखिम को कम करने के लिए सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों के मध्य सहयोग को बढ़ाया जाए। जलवायु स्मार्ट कृषि आधारित कार्यप्रणालियों और प्रौद्योगिकियों के कार्यान्वयन के आधार पर सब्सिडीकृत ऋण उपलब्ध कराए जाएँ। ऋण के साथ मौसम बीमा को संबद्ध करके सब्सिडी प्रदान की जाए। कृषि व्यवसाय और वित्त सेवा प्रदाताओं के रुझान को निम्न उत्सर्जन आपूर्ति श्रृंखला की ओर बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित किया जाए। जलवायु वित्त में गतिविधियों के कई प्रकार होते हैं, जैसे निम्न ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन और जलवायु प्रत्यास्थ अवसंरचना, बेहतर कृषि उत्पादन, उत्तम आपूर्ति श्रृंखला, क्षमता निर्माण, अनुसंधान एवं विकास, नीति निर्माताओं को तकनीकी सहायता, ग्रामीण समुदायों का कल्याण या आजीविका, वित्त तक बेहतर पहुँच। जलवायु वित्त का उद्देश्य ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करना और इनके अवतलन को बढ़ाना है। साथ ही इसका लक्ष्य सुभेद्यता को भी कम करना है। इसके अलावा मानव और पारिस्थितिक प्रणालियों की नम्यता में वर्धन और अनुरक्षण द्वारा नकारात्मक जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का उन्मूलन करना भी है। आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ने सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंज का शुभारंभ किया है। इस चुनौती के तहत सभी राज्यों और संघ शासित प्रदेशों ने अप्रैल 2021 तक सीवर सफाई को मशीनीकृत करने, नागरिक जागरूकता को बढ़ावा देने और सीवर सेप्टिक टैंकों की सफाई में जोखिम को रोकने का संकल्प लिया है। इसके अंतर्गत 243 शहरों को जनसंख्या के आधार पर तीन उपश्रेणियों के तहत सम्मानित किया जाएगा। आइए अब जानते हैं हाथ से मैला उठाने के अन्य पक्ष। हाथ से मैला उठाने को सार्वजनिक सड़कों और शुष्क शौचालयों से मानव उत्सर्ग को हटाने तथा सेप्टिक टैंक, गटर और सीवर की सफाई के रूप में परिभाषित किया गया है। आधिकारिक आंकड़े दर्शाते हैं कि पिछले पाँच वर्षों में मैनुअल स्केवेंजिंग से तीन सौ छिहत्तर लोगों की मृत्यु हुई है। आपको बता दें कि स्वच्छता राज्य सूची का विषय, इसलिए सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई के लिए लोगों को स्थानीय निकायों द्वारा नियुक्त किया जाता है। हालांकि इस संबंध में कुछ सरकारी हस्तक्षेप भी किए गए हैं, जैसे सफाई कर्मचारी नियोजन और शुष्क शौचालय सन्निर्माण प्रतिषेध अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे। इसके तहत लोगों को मैनुअल स्केवेंजर्स के रूप में नियोजन को प्रतिबंधित किया गया है। दूसरा है हाथ से मैला उठाने वाले कर्मियों के नियोजन का प्रतिषेध और उनका पुनर्वास अधिनियम 2013। ये एक्ट मैनुअल स्केवेंजर के रूप में किए जा रहे किसी भी कार्य या रोजगार का निषेध करता है और उनके लिए समयबद्ध तरीके से सर्वेक्षण और पुनर्वास की सुविधा प्रदान करता है। सफाई कर्मचारियों के कल्याण से संबंधित मामलों को देखने के लिए राष्ट्रीय सफाई कर्मचारी आयोग की स्थापना भी की गई है।
अगली खबर स्वास्थ्य क्षेत्र से संबंधित है। WHO की रिपोर्ट के अनुसार मलेरिया रोधी दवा प्रतिरोध तेजी से बढ़ रहा है। ये रिपोर्ट 18 से 24 नवंबर को मनाए जा रहे विश्व प्रतिसूक्ष्मजीवी जागरूकता सप्ताह यानी world anti microbial awareness week के एक हिस्से के रूप में जारी की गई थी। मलेरिया एक परजीवी उत्तरदायी होता है जो संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छरों के काटने से मनुष्य में संचारित होता है। इसकी पांच परजीवी प्रजातियां हैं जो मनुष्यों में मलेरिया के लिए उत्तरदायी हैं। इनमें से दो प्रजातियां प्लाज्मोडियम फाल्सिपेरम और प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है जो सबसे अधिक खतरा उत्पन्न करती हैं। रिपोर्ट के अनुसार भारत सहित सभी WHO क्षेत्रों से क्लोरोक्वीन जो मानक उपचार दवा के रूप में उपयोग की जाती है, इसके प्रति प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के प्रतिरोधी होने की सूचना प्राप्त हुई थी। अध्ययन में त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम में उच्च एएमडीआर के संकेत प्राप्त हुए हैं। प्रतिरोध के मुख्य कारणों में मलेरिया रोधी दवाओं का अपर्याप्त कवरेज, पर्याप्त निदान का अभाव, दवाओं का दुरुपयोग और बेहतर मच्छर नियंत्रण कार्यक्रम का नहीं होना आदि शामिल है। प्रतिसूक्ष्मजीवी प्रतिरोध यानी एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस एएमआर तब उत्पन्न होता है जब जीवाणु, विषाणु, कवक और परजीवी दवाओं के प्रभाव को निष्क्रिय कर देते हैं। इसके परिणाम स्वरूप सामान्य संक्रमण का उपचार कठिन हो जाता है और रोग फैलने, रोग के गंभीर अवस्था में पहुंचने और मृत्यु होने का जोखिम बढ़ जाता है। प्रतिसूक्ष्मजीवी का उपयोग मनुष्यों, जानवरों और पादपों में रोगों से निपटने के लिए किया जाता है और इसमें एंटीबायोटिक, एंटीवायरल, एंटीफंगल और एंटीपैरासिटिक दवाएं शामिल होती हैं। WHO ने एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को मानवता के लिए शीर्ष 10 सबसे अधिक वैश्विक सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरों में से एक के रूप में घोषित किया है। भारत हरित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित करने के लिए बोलियां आमंत्रित कर सकता है। हरित हाइड्रोजन एक स्वच्छ दहन ईंधन है जो जल के भीतर ही ऑक्सीजन से हाइड्रोजन परमाणु को पृथक करके जल को इलेक्ट्रोलाइज करने के लिए नवीकरणीय ऊर्जा जैसे पवन, सौर या जल का उपयोग करके उत्सर्जन को समाप्त करता है। जीवाश्म ईंधन का उपयोग करके प्राप्त हाइड्रोजन को ग्रे हाइड्रोजन कहा जाता है। ब्लू हाइड्रोजन भी उस रीति से निर्मित किया जाता है, लेकिन कार्बन अभिग्रहण तकनीकें CO2 को निर्मुक्त होने से रोकती हैं। आइए अब जानते हैं पारंपरिक ईंधनों की तुलना में हाइड्रोजन के लाभ। इसके तहत प्रचुरता, उच्च ऊर्जा घनत्व, लंबी दूरी तक परिवहन में सुगमता, बेहतर दहन विशेषताएं, गैर प्रदूषणकारी प्रकृति आदि शामिल हैं। आइए अब जानते हैं भारत के लिए इसके महत्व। इससे तेल आयात पर निर्भरता कम होगी। ये हरित ऊर्जा परियोजनाओं के लिए विद्युत पारेषण यानी विद्युत ट्रांसमिशन और निष्क्रमण यानी इवैक्यूएशन संबंधी समस्याओं के समाधान में सहायता करेगा। परिवहन, लौह और इस्पात इत्यादि सहित कई क्षेत्रों को कार्बन विहीन करेगा, उत्सर्जन को कम करेगा, वायु की गुणवत्ता में सुधार और ऊर्जा सुरक्षा को सुदृढ़ करेगा। इसके अनुप्रयोगों में शामिल है ईंधन सेल वाहन, हाइड्रोजन हाइब्रिड वाहन, विद्युत उत्पादन, रासायनिक उद्योग, उर्वरक उद्योग, रिफाइनरी आदि।
इसके तहत कई चुनौतियाँ भी हैं, जैसे हाइड्रोजन उत्पादन का ऊर्जा गहन होना, भंडारण और परिवहन करने में कठिनाई होना, इलेक्ट्रोलाइट संहिता और मानकों का अभाव होना आदि। आइए अब जानते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों के बारे में। भारत और यूरोपीय संघ के बीच बारहवां आतंकवाद रोधी संवाद। इस संवाद के मुख्य निष्कर्षों में शामिल हैं दोनों पक्षों द्वारा सभी रूपों और अभिव्यक्तियों में आतंकवाद की निंदा की गई, जिसमें सीमा पार आतंकवाद के लिए छद्म आतंकियों का उपयोग भी शामिल है। भारत और यूरोपीय संघ ने व्यापक और सतत रीति से आतंकवाद का सामना करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को मजबूत करने की आवश्यकता पर बल दिया। उन्होंने आतंक रोधी चुनौतियों पर भी विचारों का आदान प्रदान किया, जिनमें कट्टरता और हिंसक अतिवाद, आतंकी वित्तपोषण और इंटरनेट का आतंकवादियों द्वारा उपयोग भी शामिल है। फाइव आइज अलायंस ये एक गठबंधन है जिसमें Australia, Canada, New Zealand, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। ये दीर्घकाल से विद्यमान गठबंधन है जहां इन पांच देशों की खुफिया एजेंसियां परस्पर सिग्नल, सैन्य और नागरिक आसूचना आदि साझा करती हैं। इस गठबंधन ने चीन से हांगकांग के निर्वाचित विधायकों को अयोग्य घोषित करने के अपने कार्य पर पुनर्विचार करने का आग्रह किया है। वैश्विक रिश्वत जोखिम मैट्रिक्स ये ट्रेस द्वारा जारी किया गया है, जो विश्व का प्रमुख रिश्वत विरोधी मानक निर्धारण करने वाला संगठन है। इसमें भारत एक सौ चौरानवे देशों में से सतहत्तरवें स्थान पर है। भारत ने चीन, पाकिस्तान, बांग्लादेश और नेपाल से बेहतर प्रदर्शन किया है। उत्तर कोरिया ने सबसे अधिक वाणिज्यिक रिश्वत जोखिम प्रस्तुत किया है, जबकि डेनमार्क ने सबसे कम। स्कोर की गणना चार मापदंडों के आधार पर की जाती है, जैसे सरकार और सिविल सेवा पारदर्शिता, सरकार के साथ व्यापारिक वार्ता, नागरिक समाज पर्यवेक्षण की क्षमता, रिश्वतखोरी विरोधी निवारक और प्रवर्तन आदि। मेघालय एकीकृत परिवहन परियोजना। भारत और विश्व बैंक ने मेघालय राज्य में परिवहन क्षेत्र को आधुनिक बनाने के लिए 120 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं। इस परियोजना का लक्ष्य जलवायु प्रत्यास्थता और प्रकृति आधारित समाधानों के माध्यम से 300 किलोमीटर के सामरिक सड़क खंड में सुधार करना है। परियोजना मेघालय की विकास क्षमता पर दो तरीके से कार्य करेगी। एक तरफ ये राज्य के भीतर अत्यावश्यक परिवहन संपर्क प्रदान करेगी, वहीं दूसरी तरफ ये मेघालय को बांग्लादेश, भूटान, भारत और नेपाल कॉरिडोर के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए एक प्रमुख संपर्क केंद्र के रूप में भी स्थान प्रदान करेगी।
मिशन पूर्वोदय, इसे इस्पात मंत्रालय द्वारा कोलकाता में एकीकृत इस्पात केंद्र के माध्यम से पूर्वी भारत के त्वरित विकास के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई और संयुक्त संयंत्र समिति की साझेदारी में आरंभ किया गया था। इसमें ओडिशा, झारखंड, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश का उत्तरी भाग शामिल होगा। इसका उद्देश्य लागत और गुणवत्ता दोनों के मामले में तेजी से क्षमता बढ़ाना और इस्पात निर्माताओं की समग्र प्रतिस्पर्धा में सुधार करना है। इस कार्यक्रम के माध्यम से सरकार का उद्देश्य लॉजिस्टिक्स और उपयोगिता के बुनियादी ढांचे को रूपांतरित करना है, जो पूर्वी भारत में सामाजिक आर्थिक परिदृश्य को परिवर्तित करेगा। ऑपरेशन थंडर 2020 इंटरपोल और विश्व सीमा शुल्क संगठन द्वारा समन्वित महीने भर चलने वाले इस ऑपरेशन द्वारा 103 देशों को पर्यावरणीय अपराध के विरुद्ध लामबंद किया गया था। ये वर्ष 2017 से वार्षिक थंडर अभियानों की श्रृंखला में चौथा ऑपरेशन है। प्रतिभागी देशों ने मुख्य रूप से वन्य जीवों और वनस्पतियों की लुप्तप्राय प्रजाति के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभिसमय यानी साइट्स के तहत संरक्षित प्रजातियों पर ध्यान केंद्रित किया था। विलो वार्बलर ये सबसे लंबे समय तक प्रवास करने वाले छोटे पक्षियों में से एक हैं, जिसे भारत में पहली बार तिरुवनंतपुरम में देखा गया था। सामान्यतः इसे यूरोपीय और पैलेआर्कटिक क्षेत्रों में देखा जाता है। ये पक्षी सर्दियों के आरंभ में उप सहारा अफ्रीका की ओर प्रवास करते हैं। आईयूसीएन की सूची में इसे लीस्ट कंसर्न की स्थिति में रखा गया है। रानी लक्ष्मीबाई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रानी लक्ष्मीबाई को उनकी जयंती 19 नवंबर पर श्रद्धांजलि अर्पित की। उनके पति राजा गंगाधर राव की मृत्यु के बाद जब उनके दत्तक पुत्र को शासक के रूप में मान्यता नहीं मिली, तब वह झांसी की शासिका बनी थी। वे वर्ष अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम की प्रमुख हस्तियों में से एक थी। झांसी में सत्ता पर लक्ष्मीबाई का अधिकार मार्च अठारह सौ अट्ठावन तक रहा था, जब जनरल ह्यूरोज के नेतृत्व में कंपनी के सैनिकों ने उन्हें पराजित कर दिया था। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।